हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। कायनात का बेहतरीन विकेटकीपर बल्लेबाज Sarfaraz Ahmed ने गजब की, उन्होंने जो है आज कैचिंग प्रैक्टिस की है, स्टंपिंग इतने जबरदस्त की है कि मैं तो खुद हैरान हूं कि कोई इतना जबरदस्त स्टंपिंग कैसे कर सकता है भाई। मोहम्मद रिजवान से फार फार बेटर जो है विकेट कीपर हैं आपके Sarfaraz Ahmed. इसी वजह से 141 के स्कोर कार्ड, 141 रन पे जो है David Warner का उन्होंने स्टंप मिस कर दिया। होता है बड़े विकेट कीपर से छोटी छोटी बातें जो है इस बड़े मुकाबले में जहां पे बड़े रन्स लग रहे हैं वहां पर अगर छोटी बातें हो गई, ये छोटी चीज हो गई तो क्या आप उसे माफ नहीं कर सकते? बिल्कुल माफ कर सकते हैं। आखिरकार Sarfaraz Ahmed भाई पाकिस्तान का धोनी है, धोनी की तरह जो तेज स्टंपिंग करता है, है ना। तो जीवन में पहली बार हुआ है Sarfaraz Ahmed के साथ है पाकिस्तान के अगेंस्ट, सॉरी पाकिस्तान के लिए जो है Sarfaraz Ahmed पहली दफा ऐसी गलती की है। मैं तो हैरान हूं सच में, मोहम्मद रिजवान को मौका नहीं मिलना चाहिए था। सरफराज इतनी अच्छी विकेट कीपिंग कर रहे हैं कि क्या ही कहा जा सकता। मतलब एडम गिलक्रिस्ट भी जो है ना कमेंट्री पैनल में अगर वो होंगे तो शर्मा रहे होंगे, बिल्कुल शर्मा रहे होंगे कि भाई आखिरकार हमको ना Sarfaraz Ahmed से जो है ना विकेट कीपिंग के जो है ना सारे स्किल्स सीखने चाहिए थे, तभी जाके कुछ बेहतर हो पाता। आ, मैं बहुत ज़्यादा हैरान हूँ, इतनी अच्छी विकेट कीपिंग, इतनी अच्छी विकेट कीपिंग हो रही है Sarfaraz Ahmed से कि कोई कहने वाली बात नहीं है। हर कोई हैरान है, आप ट्विटर खोल के देख लो, हर कोई जो वो स्टंपिंग चांसेस उन्होंने मिस किए ना उसके बारे में एक ही बात बता रहे हैं कि यार कसम से मोहम्मद रिजवान इस जगह होता ना तो इतना बढ़िया से उस स्टंपिंग चांसेस को मिस नहीं करता। इतना जबरदस्त तरीके से देखे एलिगेंस होता है, कभी कभार ना कोई को तो एक्टिंग कर लेता है ना, लेकिन Sarfaraz Ahmed एक ऐसे प्लेयर हैं जब ये कुछ विकेट कीपिंग चांसेस छोड़ते हुए जब कैच भी छोड़ते हैं ना तो उसमें स्टंपिंग होते हैं और स्टंपिंग मिसेज होते हैं और उसमें एलिगेंस होते हैं, मतलब समझ रहे हो खूबसूरत तरीके से। तो बस इसी के बारे में मैं बता रहा हूँ। बाद बाकी यार David Warner, हमने सोचा था कि आप लोग जो है जल्दी से उसको निपटा देंगे और David Warner जो है आराम से मार दिया बंदे ने, अभी 150 रन उन्होंने मार दिए है। अब पता नहीं फेयरवेल सीरीज है उनकी और साथ साथ मुझे भी लग रहा है कि Sarfaraz Ahmed की भी फेयरवेल सीरीज ना हो जाए, क्योंकि इतनी अच्छी विकेट कीपिंग कर रहे हैं और रन्स कितने बनाएंगे ये आने वाला वक्त ही बताएगा, कल बता देगा, क्योंकि आज दिन भर तो ऑस्ट्रेलिया को बैटिंग करनी ही करनी है, कल भी दिन भर करेंगे, कम से कम चार पाँच पाँच सौ रन तो लगने ही चाहिए, 300 रन आपने ऐसे ही बनवा दिए हैं। तो ये चीज है। और एक चीज से और मैं ताजुब हूं कि अभी तक ना कोई कैप्टनसी के बारे में बात नहीं किया है। अब तक अगर बाबर आजम रहता ना तो सब उनको कैप्टनसी सिखा दिया हुआ रहता कि किस तरीके से कैप्टनसी की जाती है। शान मसूद थोड़ा नेचुरल लीडर, नेचुरल लीडर को जो है ना कैप्टनसी नहीं सिखाई जाती है, वो पैदा होते ही जो है ना वो कप्तान बनने के लिए जो है ना वो एलिजिबल हो जाते हैं। और मुझे बड़ा दुख है कि शान मसूद को जो है ना इतनी लेट से कप्तानी मिली है। बाबर क्या करेगा, बाबर ने तो दोस्ती यारी प्लेइंग 11 खिलाना था, रोटी गैंग उनको खिलाना था, तो वो तो अपना खिला दिए। अब शान मसूद जो है सबसे तगड़े और सबसे काबिल प्लेयरों को जो है अपनी टीम में उन्होंने सेलेक्ट किया है और उनके साथ जो है वो खेलने के लिए उतरे हैं। तो भाई शाबाशी है, गजब। इसी तरीके से गेंदबाजी करते रहे और सरफराज भाई इसी तरीके से जब भी आप स्टंपिंग चांसेस को मिस करें उसमें एलिगेंस तो दिखना ही चाहिए। धन्यवाद।